हलो दोस्तो स्वागत है हमारे चैनल पे दोस्तो हम इस वीडियो में जानेंगे अगर आपका आधार में मोबाइल नंबर रेजिस्टर नहीं है दोस्तो या आपका मोबाइल नंबर जो रेजिस्टर है उस पे OTP नहीं आ रहा है दोस्तो या आपका मोबाइल नंबर वो खो गय तो आप कैसे आपना अधार डाउनलोड कर पाएंगे दोस्तों बीना OTP के आप अधार डाउनलोड यहां पर कर सकते हैं दोस्तों तो हम इस वीडियो में पूरा प्रोसेस जानेंगे दोस्तों तो आपको यह वीडियो को पूरा देखना चाहिए दोस्तों और आप यह वीडिय आई ये आप जैसे ही लिखेंगे आधार का वेबसाइट आपको मिल जाएगा दोस्तों यहां पर देख सकते हैं अधार का वेबसाइट सबसे उपर में ही आपको यहां पर दिख जाएगा दोस्तों यह आपको इस पर क्लिक करना होगा और आप यहां पर देख सकते हैं जैसे ह आप यहां पर क्लिक करते हैं आपका जो भी अगर आप आधार नंबर से यहां पर डाउनलूड करना चाहते हैं आधार नंबर आपके पास है तो आपको यहां पर आधार नंबर इंटर करना होगा अगर आपके पास किवल आपका जो भी रहे स्टेशन यानि इंडॉल्मेंट तो आपको यहां पर देख सकते हैं, enrollment number इंटर करना होगा, enrollment number इंटर करने के लिए आपको यहां पर देख सकते हैं, जो e-id का यहां पर option दिया है, दोस्तों इस पर आपको click करना होगा, इस तरह से आपको enrollment number डालने के लिए आजाएगा, यहां पर देख सकते हैं, इस तरह से आ पर आप यहां पर देख सकते हैं उपर निश्चाय से करके आपको यहां से जो ही टाइम आपका रिसीविंग में दिया गया है दोस्तों उसके अनुसार आपको यहां पर टाइम सेलेट कर लेना होगा और आपको और अगर आपके पास भी आईडी नंबर है तो आप यहां पर यहां पर दिया हुआ है इस पर आपको क्लिक करके आपको यहां पर भी आईडी नंबर इंटर करना होगा तो दोस्तों मेरे पास अभी आधार नंबर अबलेबल है तो मैं यहां पर आधार नंबर से डाउनलोड करके दिखाता हूं कि कैसे आपको डाउनलोड करना है तो मैं आपको विएडी नमबर वहाँ पर पूरा तरह से मिलेगा दोस्तों और विएडी नमबर ही आपके वाल यूज़ कर पाएंगे कहीं अधार नमबर आप उस अधार प्रिंट से आप यूज़ नहीं कर पाएंगे तो इसके बाद अगर आपको मास्क आधार चाहिए तो आपको इसके बाद आपको दिख सकते हैं इस्ट में आपको अधार आमगा जाएगा तो आपको आपकोई पे आलाव ओंगा जाएगा तो आपको 이렇게 करना होगा और आपको देख सकते हैं और इसके आप something activists करेंगे आपको थोड़ा आपको देख सकते हैं यहां पर आलाव मांगा जाएगा तो आपको यहां पर आलाव करना होगा और इस तरह से दोस्तों यहां पर आपका जो आगे का कैमरा है दोस्तों यहां पर ओपन हो जाएगा और यहां पर देख सकते हैं आपका जो भी फेस है यहां पर कैप्चर किया ज सकते हैं और यहां पर कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं उसके बाद आप यहां पर देख सकते हैं जो verify and download का option यहां पर दिया है इस पर आपको क्लिक करना होगा और आपका जो भी फोटो है दोस्तों आपका अधार से मैच होगा उसके बाद आपका डाउनलोड हो जाएगा दोस्तों और इस तरह से आप तरह से आप डाउनलोड कर सकते हैं और असानी से यूजर कर पाएंगे दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक ज़रूर करें कोई भी दिकत हो तो कॉमेंट करें दोस्तों और वीडियो को जरूर सेर करें वीडियो देखने के लिए थांक यू दोस्तों